सभी का स्वागत है। और आज का MCQs का लाइव क्लास आ, हमारा 456 से 460, ठीक है, नंबर सही है, MCQs का सीरीज है। इसका मतलब 455 तक अभी तक हो चुका है हमारा MCQs, जिसमें हमने पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करके आपको सारे ऑप्शंस बताए हैं और किस तरीके से आपको MCQs को सॉल्व करना है वो सारा चीज़ आपको बताया हुआ है। तो जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं आप सभी लोगों का स्वागत है। और आप लोग बताइए कि आपको आवाज़ पहुंच रहा है, आप कमेंट्स कर देंगे। इसके साथ ही आप अपने दोस्तों को शेयर भी कर सकते हैं आज के लाइव क्लास के बारे में। थोड़ा सा लेट हैं, 9 बज चुके हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। गुड इवनिंग आप सभी लोगों को। चलिए, आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रहा है, ठीक है, सभी लोग जल्दी से आ जाइए। उसके बाद अभी क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर लेक्चर मैं ले रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रैक्टिकल बेस पे, और आपका इंटरव्यू इसके साथ साथ प्रैक्टिकली सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो आप लोग ज़रूर देखना उन वीडियोस को। और अभी वेस्ट गार्ड रूल के ऊपर वीडियो बनाएंगे हम, और कुछ प्रैक्टिकल वीडियो भी मैंने बताया हुआ था, ठीक है, पहले किस तरीके से कंट्रोल हम लगाते हैं, तो सारा चीज़ मैंने पहले ऑलरेडी बनाया हुआ है, ठीक है। और इसके साथ साथ जब इंटरव्यू देने आप जाएंगे तो क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर ज़रूर सवाल पूछा जाता है, ठीक है। आप अपने लेबोरेटरीज में कैसे क्वालिटी कंट्रोल करते हैं, इंटरनल एक्सटर्नल एक्सटर्नल सारे क्वालिटी कंट्रोल आपसे पूछे जाते हैं। और वेस्ट गार्ड रूल के ऊपर सवाल बनता है कंपटीशन एग्जाम में, तो वेस्ट गार्ड रूल मैं पढ़ाऊँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप सभी लोगों का स्वागत है, गुड इवनिंग आप सभी लोगों को। जल्दी से हम MCQs स्टार्ट करते हैं, और जितने भी लोग जुड़ रहे हैं आप लोग अपने दोस्तों को भी बता दीजिए, लाइव हम आ चुके हैं, शेयर कर सकते हैं। तो ठीक है, आज का पहला सवाल हम देख लेते हैं। आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा। जल्दी से आप लोग कमेंट्स कर दीजिए, आंसर बता दीजिए। बहुत आसान सवाल है, पूछे गए सवाल ही हम सॉल्व कर रहे हैं, बहुत इम्पोर्टेंट है और एक्सप्लेन करते हैं ताकि उसमें से आपको बहुत सारे सवाल बना करके हम देते हैं, और उसको जब आप सॉल्व करते हैं तो आपका ही बेनिफिट होता है। हम केवल आंसर बता करके नहीं निकलते हैं, आपको पूरा एक्सप्लेन करेंगे ताकि उसके अंदर से जो भी सवाल बन सकते हैं वो सारा चीज़ हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। तो एंटीकोगुलेंट्स आप लोगों को पता है, एंटीकोगुलेंट्स के बारे में डिटेल में हम पढ़ चुके हैं, आप सभी लोगों को इसके बारे में पता होगा, ठीक है। नाम से ही स्पष्ट है, एंटी कोगुलेंट मतलब कोगुलेंट के खिलाफ, ठीक है, थक्का जमने से रोकने का काम करता है। सिंपल और साधारण भाषा में एंटीकोगुलेंट्स का काम होता है, ठीक है। सवाल आपसे पूछा है anticoagulants that chelate calcium is, उसके बाद ऑप्शन दिए हैं हेपेरिन, फॉस्फेट, ईडीटीए, उसके बाद फ्लोराइड दिए हैं। चार ऑप्शन आपके पास हैं, आपको बताना है इसमें से चिलेट कैल्शियम कौन करता है, ये ऑप्शन है आपके पास, ठीक है। एंटीकोगुलेंट्स डिटेल में हम पढ़ चुके हैं एंटीकोगुलेंट्स वाइल के बारे में। तो एक्चुअली में एंटीकोगुलेंट्स आप समझ लीजिए, एंटीकोगुलेंट बेसिक करता क्या है, उसके बाद हम इस आंसर पे जाएंगे। तो एंटीकोगुलेंट्स का काम जो होता है, थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर मैंने आपको बताया था और पहले याद भी करा चुका है। तो थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर आप लोगों को याद होगा, ठीक है, I hope. और जितने भी थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर हैं, ठीक है, तो ये सारे के सारे एक सीरीज में काम करते हैं, समझ में आ रहा है, एक के बाद एक, एक दूसरे को एक्टिवेट करते हुए और लास्ट में आपको क्लॉट बनाने का काम करता है। लास्ट में इसका टारगेट क्या है, क्लॉट फॉर्मेशन करना, मतलब ब्लड जब आपके शरीर से बाहर निकलता है तो उसका क्लॉट फॉर्मेशन करना, ये आपके थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर्स के काम होते हैं। इनमें से अगर किसी एक क्लॉटिंग फैक्टर को भी आप निकाल दें या उसके काम को आप प्रभावित कर दें या बाधा उत्पन्न कर दें, किसी भी तरीके से उसको पकड़ लें, ठीक है। जैसे कि आप सिंपल साधारण भाषा में समझिए, एक बिल्डिंग पक्का मकान को बनने के लिए बहुत सारे रिक्वायरमेंट होते हैं, ठीक है। पानी भी चाहिए, सीमेंट चाहिए, लोहा चाहिए, ठीक है, ईंट चाहिए, गिट्टी चाहिए, ये सारे चीज़ के रिक्वायरमेंट होता है। उसमें से अगर एक चीज़ भी ना हो तो पक्का मकान नहीं बन सकता। हो सकता है आपके पास सीमेंट ना हो, सीमेंट को आप हटा दीजिए, पक्का मकान बनेगा नहीं बनेगा। इसी तरीके से ये है थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर। क्लॉट बनने के लिए सभी का बहुत इंपॉर्टेंस है। एंटीकोगुलेंट इन्हीं में से किसी एक को कार्य को प्रभावित कर देगा या उसको पकड़ लेगा तो आपका क्लॉट फॉर्मेशन नहीं होगा और आपका ब्लड नहीं जमेगा या रक्त का थक्का नहीं जमेगा। तो यही काम ये करते हैं। तो जितने भी थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर हैं, आप क्या सभी लोगों को याद है? अगर याद है तो यस लिख दीजिए और नहीं है तो आप लोग याद कर लीजिए। कितने लोगों को थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर याद है जल्दी से आप बता दीजिए। आंसर तो हो गए हैं, हम बहुत मज़ेदार तरीके से पढ़ेंगे, आपको मज़ा आएगा, समझ में आ रहा है, तो आप बोर नहीं होंगे बिल्कुल भी, मैं आशा करता हूँ। थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर क्या आप सभी लोगों को याद है? आप लोगों से हम बात भी करेंगे, आप लोगों से हम सवाल भी पूछेंगे, ठीक है। और लास्ट में बहुत मज़ा आएगा, रैपिड फायर क्वेश्चन हम लेकर के आते हैं। एमसीक्यूज, एमसीक्यूज नहीं बोलेंगे उसको, हम क्वेश्चन ही बोलेंगे, आपसे सवाल पूछेंगे, आप एक ही शब्द में आंसर करेंगे, उसका कोई ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है, आपको ऑप्शन नहीं दिया जाता है, हम केवल सवाल करेंगे, आप वहाँ से हमें आंसर करेंगे बिल्कुल जल्दी जल्दी, ठीक। जिनको नहीं याद है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर ज़रूर से याद कर लें, ठीक है। अगर वो याद नहीं रहेगा आपको तो ये प्लग फॉर्मेशन या क्लॉट फॉर्मेशन आपको समझ में नहीं आएगा किस तरीके से क्लॉट का फॉर्मेशन होता है। समझ में आ रहा है? तो आज ही आप इसको याद कर लें, चार्ट बना लें पूरे अच्छे से और सारे के सारे क्लॉटिंग फैक्टर याद कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पर आपको क्लॉटिंग फैक्टर देखने को मिल रहे हैं, थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इसमें से आपको कैल्शियम दिखाई दे रहा है। आपको सवाल ही पूछा गया था कि एंटीकोगुलेंट्स that chelate calcium. ठीक है, तो कैल्शियम आपके एंटीकोगुलेंट्स सॉरी क्लॉटिंग फैक्टर में आता है और इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है आपके क्लॉट फॉर्मेशन में। ठीक है, तो ये जो ई डी टी ए होता है ये चिलेट कैल्शियम है और ई डी टी ए अगर कैल्शियम को चिलेट करेगा तो आपका क्या है, क्लॉट फॉर्मेशन नहीं होगा। हम डिटेल में देख लेते हैं। मोस्टली जो ई डी टी ए होते हैं, अब इसमें से मैं बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको और भी सवाल इसमें से जो बनेंगे वो आपके कवर होते जाएंगे। तो जो पोटेशियम ई डी टी ए ही हम इस्तेमाल करते हैं, सोडियम वाला नहीं करते। आपको देखने को मिलता होगा प्रैक्टिकली के टू और के थ्री फॉर्म में। ठीक है, डाईफॉस्फेट, डाई पोटेशियम, ये सवाल पूछा जाता है इसलिए आप इसको याद रखेंगे, डाई पोटेशियम और ट्राई पोटेशियम। समझ में आ रहा है? हेमेटोलॉजिकल स्टडी के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है ई डी टी ए वाइल का। This chelating agent bind the calcium. अब ये कैल्शियम को क्या कर देगा, बाइंड कर देगा। समझ में आ रहा है? एथाइलिन डायमिन टेट्राएसिटिक एसिड, इसका फुल फॉर्म आप लोगों को सभी को पता होना चाहिए, फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। ठीक है, तो कैल्शियम बाइंड हो गया, यही थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर में आता है। तो एक चीज़ भी हटा दिया, मैंने पहले ही बता दिया था इसलिए एक्सप्लेन किया था पहले। एक चीज़ भी आप हटा दो थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर से, आपका पूरा ये जो प्रोसेस है ये पूरा का पूरा स्टॉप हो जाएगा, रुक, रुक जाएगा। समझ आ रहा है? तो कोगुलेशन आपका होगा ही नहीं। Which is needed to coagulation, जो कि कैल्शियम का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है कोगुलेशन में। ठीक, चिलेशन प्रिवेंट्स कोगुलेशन। ओके, अब हेपेरिन, अगला ऑप्शन जो आपका हेपेरिन था, हेपेरिन के बारे में मैं पहले भी रैपिड फायर क्वेश्चन में आपको से पूछा गया था। ठीक है, तो हेपेरिन आपका नेचुरल एंटीकोगुलेंट्स भी होता है, पूछा जाता है एग्जाम में, तो आप इसको याद रखेंगे। Inhibit thrombin formation to prevent clotting, तो ये थ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन फॉर्मेशन को जो है प्रिवेंट कर दे, इनहिबिट कर देता है, जिसके कारण क्लॉटिंग नहीं होता है। और हेपेरिन जो है एक्सेलरेट करता है किसकी एक्टिविटी को, एंटी थ्रोम्बिन थर्ड के एक्शन को। ये आप सवाल पूछेगा कभी भी ऑब्जेक्टिव में तो आप याद रखेंगे कि हेपेरिन जो है एक्सेलरेट एक्टिविटी ऑफ, उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स देगा और एक्शन दे देगा। सवाल मैं बताते जा रहा हूँ कि किस तरीके से कैसे पूछा जाएगा, इसलिए मैं ये पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है वही चीज़ मैं लिख करके आपके लिए लाया हूँ, ताकि ये पॉइंट्स कभी भी इस तरीके से सवाल बने तो आप उसका आंसर कर पाएंगे। समझ आ गया सभी लोगों को कैसे सवाल पूछेगा? हेपेरिन एक्सेलरेट एक्टिविटी ऑफ, उसके बाद ये ब्लैंक रहेगा, ये आपको नहीं देखेगा और एक्शन दे देगा। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन में एंटी थ्रोम्बिन थर्ड आएगा, तो इसको आपको याद होना चाहिए। ठीक है, और एंटी थ्रोम्बिन थर्ड जो है इनहिबिट कर देगा थ्रोम्बिन एंड जो क्लॉटिंग थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर बताया था उसमें से कौन कौन से, नाइन्थ, टेंथ, उसके बाद ये क्या है ट्वेल्थ नंबर। ठीक है, और ये आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद ये सारे फैक्टर्स जो हैं आप इनको याद रखेंगे। एंटी थ्रोम्बिन थर्ड का इनहिबिट थ्रोम्बिन, और ये सारे क्लॉटिंग फैक्टर कौन-कौन से हैं उनको जो है ये इनहिबिट करने का काम करेगा। ये भी आपके ऑब्जेक्टिव सवाल में पूछे जाते हैं, ठीक है। इतना सब लोगों को समझ में आया? कितने लोगों को समझ में आया? आप लोग आंसर कर दीजिए, उसके बाद मैं आगे बढ़ता हूँ। क्या आप लोगों को समझ में आ रहा है जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ? क्योंकि आप लोगों से बातचीत भी करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग रिप्लाई नहीं करेंगे, आप लोग बताएंगे नहीं, तो हमें और डिटेल में समझाना पड़ेगा। सभी लोगों को समझ में आ रहा है? ठीक है, यस सर लिख रहे हैं, सब लोगों को मतलब समझ में आ रहा है, ठीक है। अगर आप लोगों ने पढ़ा है, समझा है तो अच्छे तरीके से समझ में आएगा। थोड़ा बहुत हम डीप में जाएंगे और थोड़ा कुछ सवाल निकालने की कोशिश करेंगे ताकि आप लोगों को कभी भी परेशानी ना हो कि कोई इस तरीके से इसके अंदर से समझ में अगर सवाल आ गया तो आपको समझ में नहीं आया या हम लोगों ने नहीं पढ़ा, इस तरीके से आप एक्सक्यूज नहीं देंगे। समझ आ रहा है? अब हेपेरिन का मैकेनिज्म कैसे होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हेपेरिन का मैकेनिज्म आप समझ लीजिए, बहुत आसान है, ठीक। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तो ले सकते हैं, आराम से मैं समझा देता हूं आपको, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो ये हेपेरिन है, एक्टिवेट करता है, मैंने बताया आपको किसको, एंटीथ्रोम्बिन थर्ड को। एक लाइन समझ में आ गया, हेपेरिन एक्टिवेट करेगा एंटीथ्रोम्बिन थर्ड को। एंटीथ्रोम्बिन नाम ही दिया है, एंटीकोगुलेंट मतलब के खिलाफ, इसका मतलब हिंदी में आप बोलेंगे, ठीक है। तो एंटीथ्रोम्बिन थर्ड, उसके बाद ये इनएक्टिव कर देगा किसको, प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन बनने की प्रक्रिया को इनएक्टिव कर देगा। और क्या इनएक्टिव करेगा, फिब्रिनोजन से फिब्रिन बनने की क्रिया को भी इनएक्टिव कर देगा। तो इस तरीके से सवाल यहाँ से भी बहुत सारे बनते हैं, वो मैं पहले ऑलरेडी बात कर चुका हूँ। तो हेपेरिन जो है इनएक्टिव करेगा किसको, थ्रोम्बोप्लास्टिन से थ्रोम्बिन बनने की प्रक्रिया को। तो आपका क्लॉट फॉर्मेशन जो होने वाला है वो नहीं होगा, ठीक है। हेपेरिन बहुत महंगा एंटीकोगुलेंट्स होता है, इसका यूज कहाँ कहाँ होता है आप लोग कमेंट्स करके बता दो जल्दी से, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। हेपेरिन एंटीकोगुलेंट्स का इस्तेमाल आप कहाँ करते हैं या किस चीज़ को डायग्नोस करने के लिए किया जाता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, हमने बताया है एंटीकोगुलेंट्स वाइल्स में। जल्दी से आप लोग कमेंट्स कर दीजिए, एबीजी, और जल्दी जल्दी बताइए, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। जितने लोगों को पता है आप लोग ब्लड बैंकिंग, ये एक्सपेंसिव होता है, मतलब महंगा होता है ये, है ना, आप लोगों को पता होगा। तो साधारण तौर पे इसका इस्तेमाल होता नहीं है। चलिए, बहुत सारे लोगों को पता है हेपेरिन का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, ये सवाल पूछा जाता है, इसलिए मैंने आपसे पूछ लिया ताकि आप इसका आंसर कर दें कभी भी अगर सवाल पूछा जाएगा तो आप ये याद रखेंगे, ठीक है। हम पढ़ा चुके हैं इसलिए बार बार उसको एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं। हम मैकेनिज्म के ऊपर सवाल पूछा है तो हम उसी पॉइंट को आज कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो वो चीज़ भी आप याद रखेंगे, किस एंटीकोगुलेंट्स वाइल का इस्तेमाल कौन से टेस्ट परफॉर्म करने के लिए किया जाता है। तो ये हम बार बार इसको रिपीट नहीं करेंगे, आप लोगों को पता है, मैं आशा करता हूँ।
अब ये आपका आपका आ गया फ्लोराइड। तो फ्लोराइड के ऊपर ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। ये सेग्रीगेशन कॉम्प्लेक्स बनाता है आपका एंटीकोगुलेंट्स जो है, as an anticoagulants by binding the calcium, segregation complex बनाता है, ठीक है, बाइंड करता है कैल्शियम। दो तरीके का काम है ये वाले फंक्शन से। आ, क्या होगा आपका जो ब्लड है उसका क्लॉट नहीं होगा। और दूसरा काम, ये दो तरीके से काम होता है। ये जो आप एंटीकोगुलेंट वाइल इस्तेमाल करते हैं फ्लोराइड का, ये दो तरीके से काम कर, दो काम करते हैं। पहला चीज़ तो ये क्लॉट फॉर्मेशन को रोकेगा, मतलब रक्त का थक्का नहीं जमने देगा। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल, जैसे कि फ्लोराइड की वाइल के ऊपर आप लोगों को पता है, इसमें हम शुगर का टेस्ट परफॉर्म करते हैं। शुगर का टेस्ट परफॉर्म क्यों करते हैं? क्योंकि जब आपका ब्लड शरीर से बाहर आ गया तो आरबीसी में एनोलेज एंजाइम होता है। आप लोगों को सबको पता है, मैं पढ़ा चुका हूँ, एक्सप्लेन कर चुका हूँ, वो आप याद रखना। सवाल पूछेगा तो आप लोगों को इसका आंसर देना पड़ेगा, आप ये नहीं कहेंगे हमें नहीं पता है। तो 200 बच्चे आज हमारे साथ लाइव आ चुके हैं, ठीक है, स्टूडेंट्स हैं, आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार। और केवल 68 लोगों ने पसंद किया है video को, तो हम आशा करते हैं कि और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे ताकि आप सभी लोगों को समझ में आए और आप लोग हमें लाइक करें, ठीक है। तो लाइक करना नहीं करना वो हमारे एक्सप्लेनेशन के ऊपर है, हम ज़बरदस्ती नहीं बोलते ये चीज़ें, ठीक है। अगर आपको समझ में आएगा तो आप लाइक करेंगे, हम उसी चीज़ से समझते हैं कि अगर लाइक आ गया तो आप सभी लोगों को समझ में आ रहा है। अगर 100 लोगों ने पसंद किया है मतलब 100 लोगों को समझ में आ रहा है, तो हम और अच्छा प्रयास करेंगे कि बाकी 100 लोगों को भी समझ में आए, ठीक है। दो तरीके से मैंने बता दिया। फ्लोराइड का पहला काम ये कैल्शियम को सेग्रीगेशन कॉम्प्लेक्स बना करके आपके ब्लड क्लॉट को रोक देगा। दूसरा काम है इसका कि आपके जो ग्लूकोज का रिडक्शन होगा या ग्लूकोज का लेवल डाउन होते जाएगा। क्यों? क्योंकि ग्लाइकोलाइसिस की प्रोसेस इसमें होता है। ग्लाइकोलाइसिस मतलब ग्लूकोज का टूटना, तो उस प्रक्रिया को भी रोकना है। अगर नहीं रोकोगे तो आपका टेस्ट का रिपोर्ट जो है या रिजल्ट है गलत आएगा, ठीक है, क्योंकि हमें उसे भी रोकना है। अगर आप इस प्रक्रिया को नहीं रोके तो आप जब टेस्ट परफॉर्म करेंगे साधारण सीरम में या किसी और एंटीकोगुलेंट से, तो आपका रिपोर्ट फॉल्स रिपोर्ट आएगा, एक्चुअल शुगर का वैल्यू आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसी वजह से हम फ्लोराइड वाइल का इस्तेमाल करते हैं ताकि आप जब टेस्ट, ये मेन फंक्शन क्या करेगा, आपके ग्लाइकोलाइसिस या ग्लूकोज के टूटने की प्रक्रिया को रोक देगा। मैंने बोला आपके ब्लड में आरबीसी होता है, उसमें एनोलेज एंजाइम होता है और अहम रोल होता है एनोलेज का आपके ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस में। जैसे कि मैंने एंटीकोगुलेंट्स अभी समझाया, तो उसी तरीके से ग्लाइकोलाइसिस की जो प्रक्रिया होती है उसमें बहुत सारे एंजाइम्स पार्टिसिपेट करते हैं, तो उसमें से एक एंजाइम को आप हटा दीजिए बीच में से, वो सारा प्रक्रिया स्टॉप हो जाएगा, आगे नहीं बढ़ेगा, ग्लूकोज का टूटना बंद हो जाएगा। वही काम आपका फ्लोराइड कर वाइल जो आप एंटीकोगुलेंट इस्तेमाल करते हैं वो करता है। इतना क्लियर हुआ क्या आप सभी लोगों को जितना मैंने समझाया? ठीक है, इंटरेक्शन करना जरूरी है, आप लोगों से बात करना। क्या आपको इतना समझ में आया? देखिए सब्र जरूरी है। कई लोग बोलते हैं सर बहुत जल्दी कीजिए, जल्दी आगे क्वेश्चन पढ़ाइए। मैं ऐसा नहीं करूंगा बिल्कुल भी, ठीक है। अगर किसी को जल्दबाजी है तो प्लीज़ आप लोग सब्र के साथ पढ़िए। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को बहुत अच्छी बातें और आराम से हम लोग सारी चीज़ों को समझेंगे, ठीक है। जल्दी जल्दी पढ़ा करके मैं भगना नहीं चाहता, ज़्यादा सवाल करके कोई फ़ायदा है नहीं। एक एक सवाल का एक एक ऑप्शन को समझना ज़रूरी है, उनमें से सवाल बनते हैं, उनको समझना ज़रूरी है। तो उस बात को आप सभी स्टूडेंट्स समझेंगे, ठीक है। तो मैं आप लोगों का नुकसान नहीं चाहता, आपका समय बर्बाद बिल्कुल भी करना नहीं चाहता हूँ। तो आप ऐसा मत सोचिए कि सर आप लेट कर रहे हैं, जल्दी जल्दी पढ़ा करके आगे निकलिए, ऐसा काम नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो आप सभी लोगों को समझ में आ रहा है, ठीक है। आप लोगों ने बोला समझ में आ रहा है, अच्छी बात है। तो हम इसको आगे चलते हैं। अगला सवाल, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गया। इस सवाल का आप आंसर कर दीजिए। थोड़ा बहुत बदलाव मैंने किया है इसमें, और मलेरिया पैरासाइट प्लाज्मोडियम आप सभी लोगों को डिटेल में समझा दिया है, ऑलरेडी हमारा क्लास इसके ऊपर हो चुका है, ठीक है। आप इसका आंसर जल्दी से आप कमेंट्स कर दीजिए। डेली कब लाइव आते हैं सवाल पूछ रहे हैं। डेली लाइव आने का कोई फिक्स टाइम तो नहीं है, ठीक है, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि आठ बजे के बाद हम लाइव आ जाते हैं। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना पड़ेगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, ठीक है। तो नोटिफिकेशन पहुंचेगा, आप लाइव आ जाएंगे। तो अभी मैं एनालिटिकल में देख रहा था यूट्यूब के, तो उसमें 74% ऐसे लोग हैं जो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, लेकिन देखते बराबर हैं, ठीक है। तो आप ऐसा करेंगे तो आपका ही नुकसान है, आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। चलिए, तो आप लोगों ने Plasmodium, life cycle of Plasmodium in man is called. अब आपने अगर लाइफ साइकिल पढ़ा है, ठीक है, प्लाज्मोडियम का या मलेरिया का, तो आप लोगों को पता होगा, ठीक है। ये इसको दो होस्ट की ज़रूरत होता है, एक तो मैन होता है और एक होता है मॉस्किटो, ठीक है। कितने होस्ट की ज़रूरत पड़ती है इसको? दो होस्ट। किसी एक होस्ट में ये सर्वाइव नहीं करता, ये सारा दो होस्ट में इसका पूरा प्रक्रिया या लाइफ साइकिल इसका कंप्लीट होता है। समझ में आ रहा है? आप लोगों को पहले भी पढ़ा चुका है, आंसर आप लोगों का साइजोगोनी आ रहा है। चलिए हम इसको समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। प्लाज्मोडियम बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट केवल पॉइंट मैं क्लियर करूंगा, ठीक है। तो प्लाज्मोडियम के फोर स्पीसीज आप लोगों को पता है, वाइवेक्स, फाल्सीफेरम, मलेरिया और ओवेल। ये जो है एक प्रोटोजोआ है, आप लोगों को पता होना चाहिए। इस तरीके से सवाल भी शायद पहले पूछा गया था, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोजोआ है, तो आप लोगों ने जवाब भी दिया था प्लाज्मोडियम।
Okay, causing malaria in man, ये आपके जो है शरीर में मलेरिया कॉज करता है इंसान के अंदर। इंडिया के अंदर प्लाज्मोडियम वाइवैक्स और प्लाज्मोडियम फाल्सीफेरम कॉमन है, बट प्लाज्मोडियम ओवेल जो है ये नहीं है। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए मैंने मेंशन कर दिया है। दो होस्ट हैं, मैन इंटरमीडिएट होस्ट, ये सवाल पूछता है इसलिए आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। इंटरमीडिएट होस्ट मलेरिया पैरासाइट या प्लाज्मोडियम में कौन सा है और डेफिनेटिव होस्ट कौन सा है या प्राइमरी होस्ट कौन सा है, इस तरीके से भी सवाल बनता है। देखिए मैं पॉइंट कवर कर रहा हूँ ताकि आप नहीं बोलेंगे कि आपको पता नहीं है, समझ आ रहा है क्या क्या सवाल बन सकता है, मैं सारा चीज़ कवर करा रहा हूँ। उसके बाद एसेक्सुअल डेवलपमेंट आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने बताया था, ठीक है। मैन में आपको क्लियर शो नहीं हो रहा है, क्वालिटी आप बढ़ा लें, जिसको भी क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है, मेरे ख्याल से क्लियर दिख रहा होगा आपको। सेक्सुअल डेवलपमेंट आपके मॉस्किटो के अंदर होगा, मेल और फीमेल, ठीक है। फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया आपका कहाँ पर होगा, सेक्सुअल डेवलपमेंट आपका मॉस्किटो के अंदर होगा। ये भी सवाल आपसे पूछा जाता है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। स्पोरोजोइट्स इन्फेक्टिव फॉर्म होता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इस लास्ट के लाइन को आप बिल्कुल याद कर लेंगे, ठीक है, बिल्कुल याद कर लेंगे। स्पोरोजोइट्स जो है इन्फेक्टिव फॉर्म होता है, आपसे अगर सवाल पूछा जाए कभी भी तो आप इसका आंसर कर देंगे। तो थोड़ा सा हम इसमें लाइफ साइकिल को रिवाइज कर लेंगे, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा हम रिवाइज करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। जैसा कि स्पोरोजोइट्स इन्फेक्टिव फॉर्म होता है, जब भी मॉस्किटो बाइट करता है, ठीक है, तो इंसान के शरीर में इंटर करता है, उसके बाद प्री एरिथ्रोसाइट स्टेज होता है, फिर एरिथ्रोसाइट, तो इस तरीके से उसमें आप लोगों ने पूरा स्टेज पढ़ा हुआ है। प्री एरिथ्रोसाइट मतलब आरबीसी के बाहर, एरिथ्रोसाइट मतलब आरबीसी के अंदर, ठीक है, तो आप ये याद रखेंगे। तो जैसे ही मॉस्किटो बाइट करता है किसी इंसान को, उसके बाद प्री एरिथ्रोसाइटिक स्टेज में आपके ब्लड स्ट्रीम के थ्रू लिवर में चला जाता है, ठीक है। उसके बाद वहाँ पर आपके क्रिप्टोजॉइट्स बनते हैं, जिसमें माइक्रो क्रिप्टो, ठीक है, मीरोजॉइट्स और मैक्रो। तो माइक्रो जो है आपके आरबीसी में चला जाएगा, उसमें से फिर एरिथ्रोसाइटिक स्टेज चालू हो जाता है। फिर मीरोजॉइट्स बनेंगे, वो रिलीज होंगे, ठीक है। मीरोजॉइट्स क्या होते हैं, रिलीज होते हैं आरबीसी जब रप्चर होता है मीरोजॉइट्स, तो ठंड लग के बुखार आता है ना आप लोगों को, इसका जो है सिम्टम्स आप लोगों को पता होगा, ठंड लग के बुखार आता है, ये इसी वजह से होता है। ये सवाल शायद नहीं पूछेगा, वाइवा में पूछा जा सकता है, तो आप उसको याद रखेंगे, ठीक है। तो ये सारा चीज़ है। उसके बाद आपके मेल और फीमेल गेमेटोसाइट्स, यहाँ पर माइक्रो गेमेटोसाइट और मैक्रो, तो ये अगर पूछेगा तो ये मैक्रो गेमेटोसाइट क्या होता है, फीमेल, और जो माइक्रो होता है वो मेल वाला होता है। ये मॉस्किटो जब बाइट करेगा इंसान को, ये दोनों चले जाएंगे मॉस्किटो के अंदर। फिर आपका यहाँ पर स्पर्म और ओवम बनेगा, माइक्रो और मैक्रो में ये दोनों फर्टिलाइजेशन होगा, फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बनेगा, ऊकाइनेट, ऊसिस्ट, स्पोरोजोइट्स, उसके बाद फिर से ये मॉस्किटो के लार्वा में प्रेजेंट रहेगा और उसके बाद जैसे ही इंसान को काटेगा फिर से वहाँ से चला जाएगा। इस तरीके से लाइफ साइकिल बहुत आसान है, हम केवल रिवाइज आपको कर दिए।
ठीक है, लाइफ साइकिल कितने लोगों को पता है, जल्दी से आप कमेंट्स कीजिए, बहुत आसान तरीके से हमने बता दिया है। ठीक है, क्लियर नहीं दिख रहा कोई दिक्कत नहीं, आप लोगों को लाइफ साइकिल पढ़ाया हुआ है ऑलरेडी, आप लोगों ने पढ़ा होगा। ठीक है, जो सवाल पूछा है क्या आपको उसका आंसर पता चल गया? क्या आपको ऑलरेडी लाइफ साइकिल पता है मलेरिया का? दोबारा तो आपको लेक्चर लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, पता है आप लोगों को। ठीक है, एक सवाल मैं कॉमन सवाल पूछ रहा हूँ, ब्लैक वाटर फीवर, ठीक है, पढ़ा है आप लोगों ने ब्लैक वाटर फीवर, इनमें से जो मलेरिया के प्लाज्मोडियम के जो जिनको पता होगा उन लोग आंसर दे देंगे। ब्लैक वाटर फीवर, हाँ नाम सुना है, ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो सवाल पूछने से पहले ही आंसर आ गया, तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, प्लाज्मोडियम फाल्सीफेरम सब लोगों को पता है, इसका मतलब कभी सवाल पूछेगा तो आप लोग आंसर करेंगे इसका। ठीक है, ये नहीं है कि आंसर नहीं पता है आप ऐसा नहीं बोलेंगे। तो हमने पढ़ाया हुआ है, शायद मैं सवाल देख लेता हूँ, कहीं तो पूछा गया था इस तरीके से सवाल, मिलेगा तो मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से वो सवाल पूछा था, किसी एग्जाम में आया हुआ था। ठीक है, चलिए ठीक है, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, आप लोग इसका आंसर कर दीजिए, उसके बाद हम उसको देख लेंगे सवाल क्या पूछा था। ठीक है, standard method to estimate haemoglobin is, अब आपसे सवाल पूछा है स्टैंडर्ड मेथड इनमें से कौन सा है। देखिए साहलीस मेथड मैं पढ़ा चुका हूँ, साइनमेथ, हीमोक्यू, कॉपर सल्फेट मेथड मैंने नहीं पढ़ाया हुआ है, उसको भी हम कवर कर देंगे। ठीक है, अगर आपने ब्लड बैंक में पढ़ाई किया है, ब्लड बैंक में काम किए हैं तो आप लोगों ने पढ़ा होगा उसको भी, अभी हम एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है, जल्दी से, ताकि आपको समझ में आ जाएगा। तो कितने लोगों को ये सारे के सारे ऑप्शन के बारे में पता है या सारे टेक्निक्स आपको पता है हीमोग्लोबिन एस्टिमेशन का? पहले तो हम ये जान लेते हैं कि क्या आप सभी लोगों को पता है ये चार ऑप्शन जो दिए गए हैं, क्या सभी टेक्निक्स या मेथड्स के बारे में आप लोगों को मालूम है? दीपक जी बोल रहे हैं यस, आंसर सभी लोगों को आ रहा है, गुड। अभी हम लास्ट में आप सभी लोगों से बात भी करेंगे, ठीक है। रितु बोल रही नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, हम समझाएंगे, ठीक है। नहीं पता है बिल्कुल ऑनेस्टी बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग समझाएंगे, ठीक है। चार ऑप्शन जो दिए गए हैं, साहलीस, सानमेथ, हीमोक्यू और कॉपर सल्फेट, क्या आपको सभी के बारे में पता नहीं है? बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, मतलब एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, कोई दिक्कत नहीं है। कॉपर नहीं पता है, ओके।
साहलिस तो बेसिक है, आप लोगों ने जब भी स्टार्ट किया होगा BMLT dmlt पढ़ना तो ये तो आपको मेथड बता ही दिया होगा, साइन मैथ भी बता दिया होगा। ये दो मेथड तो बिल्कुल कॉमन है, इनके बारे में पता होना ही चाहिए, ठीक है। अब मेरा सवाल ये है, पहला सवाल, अब हम सवाल पूछेंगे आपसे, आप आंसर करेंगे, ठीक है। ठीक है, जिन लोगों को पता है बिल्कुल जल्दी जल्दी आप आंसर करेंगे। साहलिस मेथड में कौन से रिएजेंट की रिक्वायरमेंट होती है बेसिक, बिल्कुल इंपॉर्टेंट रिएजेंट, जल्दी से आप कमेंट कर दीजिए, हम आंसर आपका देखते जाएंगे। साहलिस मेथड में इंपॉर्टेंट रिएजेंट का नाम आप बता दो जल्दी से, ठीक है, एक्सप्लेन करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। N by ten H C L, जल्दी से आप लोग आंसर कर दीजिए। पता है जिनको पता है आप आंसर करते जाइए, नहीं पता है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पता होनी चाहिए अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो, ठीक है। आज दो सौ चौंतीस स्टूडेंट लाइव हैं, थैंक यू सो मच. और क्लास ज्वाइन करने के लिए स्वागत है आप सभी लोगों का। कुछ लोग नए स्टूडेंट भी हो सकते हैं, तो दो सौ चालीस, ढाई सौ इस तरीके से आप लोग सपोर्ट करते रहिए और बहुत बेहतर तरीके से और भी क्लासेस आने वाले समय में होंगे, लेक्चर्स होंगे, इंपॉर्टेंट MCQs होंगे। हमारा मेन उद्देश्य है आपको गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन दिलाना, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके पास पैसे की कमी होती है, फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा नहीं है, ठीक है, परिवार का कंडीशन अच्छा नहीं है, कोई किसान का बेटा है, ठीक है, कोई मजदूर का बेटा है, तो हम चाहते हैं ये गवर्नमेंट जॉब उनके लिए। आपको पीढ़ी को बदलना है, समझ में आ रहा है, आने वाले जनरेशन को बदलना है। तो जनरेशन को आप तब बदल सकते हैं जब एक अच्छे पोस्ट पर आप होंगे, समझ आ रहा है। इसी तरीके से जीना ज़िंदगी नहीं है, तो आप सपने अच्छा देखेंगे तो आपका वो सपना पूरा भी होगा। तो पैसे वाले तो बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, उनको ज़रूरत भी नहीं होता है क्योंकि माँ बाप के पास बहुत पैसा है तो वो सोचते हैं क्या ही करना है, ठीक है। लेकिन जितने लोगों को ये ज़रूरत है, नीड है हकीकत में कि आपको गवर्नमेंट जॉब में जाना है, क्वालिफाई करना है, तो आपको सपना देखना पड़ेगा, उसको पूरा करना पड़ेगा। वो आप ही करेंगे, कोई और नहीं करेगा, मैं करके नहीं दूंगा, वो आपको ही करना पड़ेगा। समझ आ रहा है आप सभी लोगों को? तो आपके लिए ही हम आपके सामने खड़े हैं, आपको पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं। इतना बिजी शेड्यूल होने के बाद भी हमारा उद्देश्य है गरीब से गरीब स्टूडेंट जो भी पढ़ रहा है, तो हो सकता है आपके पास नोट्स लेने के लिए, बुक्स लेने के लिए पैसा नहीं है, तो कोशिश कीजिए, ठीक है। माँ बाप से मांगना तो आसान हो जाता है, कहीं से भी मेहनत करके कुछ भी करके आप बुक्स लीजिए, बुक्स की सेल्फ स्टडी कीजिए। बहुत सारे आप स्टोरी सुनते होंगे ना यूट्यूब में, ठीक है, बीच बीच में हम मोटिवेट भी करते रहते हैं, आप लोग बोर नहीं होंगे आशा करता हूँ। तो बहुत सारे स्टोरी आप सुनते होंगे कि ऑटो ड्राइवर का बच्चा जो है आईएएस ऑफिसर बन गया, कैसे बन जाता है, कुछ तो क्वालिटी होगा उसमें। सेल्फ स्टडी से बहुत सारे लोग एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हैं। वो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट या बड़े बड़े-बड़े कोचिंग में ज्वाइन नहीं करते हैं, ठीक है, फीस देना एफर्ट नहीं कर पाते हैं वो इतना सारा, तो वो लोग सेल्फ स्टडी करते हैं और जितना कंटेंट उनको फ्री में अवेलेबल होता है उसी से वो अपना तैयारी करते हैं और एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाते हैं। और जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट में भी कोचिंग ज्वाइन करते हैं उनका नहीं हो पाता है सिलेक्शन। जो स्ट्रगल कर रहा है, सीख रहा है, छोटी-छोटी बारीक चीज़ों को पकड़ रहा है, उसका आराम से सिलेक्शन हो जाता है। उसको कहीं आप बहुत सारे ग्रुप फाइव में भी आप देखेंगे, एमपी में मैं बहुत सारे लोगों से मिलता हूँ, ठीक है, वो बोलते हैं सर हम तो यूट्यूब में लेक्चर देखे हैं, उन्हीं से वीडियोस देखे हैं, सीखे हैं, उसके साथ साथ सेल्फ स्टडी किया, हमारा सिलेक्शन हो गया और अच्छे नंबर आए, ठीक है। आने वाले समय में इंटरव्यूज़ में लेके आऊँगा अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स का, ताकि आप लोग उनसे मोटिवेट हो सकें। तो आप लोगों के लिए हम हैं, अगर आप मेहनत करेंगे, ठीक है, तो आपका टारगेट को आप बिल्कुल पा सकते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट हो, राजस्थान से हो, उड़ीसा से हो, महाराष्ट्र से हो, बिहार से हो, यूपी से हो, पंजाब से हो। अभी हमारे MCQs के नोट्स जो हैं सारे स्टेट में जा रहे हैं, तो इतना सारा प्यार मिल रहा है। तो हम दो पार्ट्स में MCQs बनाए हैं, नोट्स हम अवेलेबल करा रहे हैं, सारे स्टेट के जितने MCQs पूछे जा चुके हैं उनको एक साथ लेकर के आए हैं और उसके बाद पूरा बाइंड करवा के इस तरीके से हम उनको सप्लाई कर रहे हैं, जितने भी लोग ऑर्डर कर रहे हैं इस तरीके से ए फोर साइज जे के के पेपर में और इस तरीके से स्पाइरल बाइंडिंग करा के आपके घर तक ये जा रहा है। इससे प्रैक्टिस करना है, सिंपल सी चीज़ है। प्रैक्टिस करोगे कैसे सवाल पूछा गया आपको बनेगा, और वही सवाल हम यहाँ पर एक्सप्लेन करके आपको दे रहे हैं, कोई अलग से सवाल नहीं है, ठीक है। जो नहीं ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप क्लास ज्वाइन कीजिए, आपको सारा कंटेंट मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपका टारगेट होना चाहिए कौन सा, गवर्नमेंट जॉब, ठीक है। ये गवर्नमेंट जॉब, आप यहाँ खड़े हैं, ठीक है, तो यहाँ से आपका उद्देश्य है ये गवर्नमेंट जॉब, तो यहाँ तक आपको चलना है। तो ये सफ़र में आपका कोई भी दुविधा या आपके दिमाग को डिस्टर्ब करने वाली चीज़ें बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए, तब जा कर के आप इसको पा सकते हैं। इसको पाने के लिए बहुत सारे लोग लाइन में खड़े हैं, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है। इस तरीके से सारे सारे के सारे लोग इस गवर्नमेंट जॉब को पाने के लिए लाइन पर खड़े हैं और ये गवर्नमेंट जॉब उसी को मिलेगा जो इसके लिए कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस करेगा, स्ट्रगल करेगा, मेहनत करेगा। ये इतनी आसानी से मिलने वाला नहीं है, समझ आ रहा है आप सभी लोगों को, इतनी आसानी से मिलने वाला नहीं है। तो इसीलिए दौड़ में बहुत सारे लोग दौड़ रहे हैं, लेकिन जिसका डेडिकेशन है और फोकस्ड है कि नहीं मुझे ये पाना ही है, अपना जनरेशन चेंज करना है, अपना पीढ़ी को बदलना है, माँ बाप के सपने पूरे करने हैं, तो आपको पढ़ना पड़ेगा, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, ठीक है। साहलिस मेथड का आपने बता दिया था कि साहलिस मेथड में आपका N by ten H C L important है, ठीक है। उसके बाद दूसरा मेरा सवाल बनता है, साइनमेथ हीमोग्लोबिन मेथड में जब आप इसको यूज करते हैं तो आप इसमें कौन से रिएजेंट का इस्तेमाल करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार पूछा गया है आपके गवर्नमेंट एग्जाम में। जल्दी से आप लोग आंसर कर दीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। कुछ सवाल मेरा भी बनता है, ड्रेपकिन रिएजेंट, वेरी गुड, बहुत सारे लोगों का आंसर आ रहा है।
बहुत बढ़िया, आप लोग पढ़ रहे हैं, इसी से पता चलता है जब आप रिप्लाई करते हैं, जवाब देते हैं, कमेंट्स करते हैं, ठीक है। आप लोग जाइए नहीं, लास्ट में बहुत मज़ा आने वाला है। लास्ट का जो सेशन होता है हमारा, ठीक है, दस मिनट का रैपिड फायर क्वेश्चन, बहुत मज़ा आता है उसमें। और मैं आशा करता हूँ, मुझे तो आता ही है, आप लोगों को भी मज़ा आता होगा जब आप आंसर करते हैं। आपके माइंड का एक्सरसाइज करवाते हैं, एक्चुअली वो एक एक्सरसाइज है, ठीक है। उसमें कोई ऑप्शन नहीं दिए जाते हैं आपको, केवल आपसे सवाल पूछा जाता है, आपको उसका आंसर देना होता है। अगर आपको कंफर्म, इससे ये मालूम चलता है कि उस स्टूडेंट को उस सवाल का कंफर्म आंसर पता है, उसमें कोई डाउट नहीं है। समझ आ रहा है? ऑप्शन दिए हैं तब इसमें से कोई ना कोई तुक्का तो लगा ही लेगा, ये तो बहुत आसान है, इसीलिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। लेकिन ऑप्शन ही नहीं दिया है, आपसे सवाल पूछा गया, अगर आपको उसका आंसर एग्जैक्ट पता है तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे, गलत आंसर करके नहीं आएंगे, ये उसका मतलब निकलता है, ठीक है। तो आप लोग हिम्मत रखिए और सब्र के साथ बैठिए पढ़ने के लिए। नोट्स पेन भी लेकर के आप नोट्स बना सकते हैं, समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है, गुड। तो इसमें से बहुत सारे लोगों ने ड्रेपकिन्स के बारे में बता दिया है। ड्रेपकिन्स का नाम जब आपका ने बता दिया है तो उसके कंपोजिशंस भी मुझे जल्दी से कमेंट्स करके बता दीजिए। अब आप बोलेंगे मास्टर तो मतलब पूछे ही जा रहा है सवाल, है ना, बता तो कुछ है नहीं रहा है, लेकिन फ़ायदा आपका ही है, आपको पता है, आप आंसर कीजिए। मैं ही यहाँ पर पढ़ाते रहूँगा तो मज़ा नहीं आएगा आपको, है ना। जब आप आंसर कंपोजिशंस पूरे बताइए मेरे को, ठीक है, very good. Pawan Malviya continue जो है, पवन मालवीय को भी मैं कंटिन्यू क्लास ज्वाइन करते हैं, और जिन लोगों कंटिन्यू जो क्लास ज्वाइन करते हैं उनका नाम मुझे याद रहता है। रीता, video नहीं रुक रहा है, ठीक है, बहुत अच्छे से चल रहा है। हमने बी एस एन एल का फाइबर लगवा के रखा है, बहुत अच्छा स्पीड है, इसीलिए लाइव क्लास आप लोगों से ले पा रहे हैं। नहीं पता है मिस पटेल, क्यों नहीं पता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, ड्रपकिन्स का कंपोजिशंस क्यों नहीं पता है, सवाल पूछा गया है। मेरे ख्याल से ग्रुप फाइव या एन एच एम में कहीं तो पूछा है, मुझे याद है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा रिएजेंट या केमिकल ड्रेपकिन्स का कंपोजिशंस नहीं है, इस तरीके से सवाल पूछा था। उसमें से तीन ऑप्शन उसके कंपोजिशंस में थे, कोई एक था जो उसके कंपोजिशन का हिस्सा नहीं था, वो ऑप्शन आपको छांटना था। तो ये कैसे छांट पाओगे? आपको कंपोजिशंस याद होगा, आपको पता होगा। इसलिए मैं बोलता हूँ किसी भी टेस्ट का रिएजेंट या जो भी सॉल्यूशन बनता है केमिकल, ठीक है, जब आप टेस्ट परफॉर्म करते हैं उसका कंपोजिशंस आपको पता होना चाहिए। समझ आ रहा है? चाहे वो स्टेनिंग का हो, किसी पर्टिकुलर टेस्ट का हो, आपको पता होना चाहिए। अगर कंपोजिशंस नहीं पता है तो आप आंसर नहीं कर पाएंगे, यहीं आप मार खा जाएंगे, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों को पता है, अच्छी बात है, आप लोगों को पता है क्लास का टाइम भैया मैं बता चुका हूँ, बार बार बताता हूँ, शाम का समय आठ बजे के बाद कभी भी लाइव आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन इतना है बारह बजे के पहले आ जाएंगे, आप चिंता ना करें, नहीं तो सो रहे हो आप खाना खा के और नोटिफिकेशन मिल रहा हो सर लाइव आ गए हैं, ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। तो कोशिश करेंगे आठ से दस के बीच में हम लाइव आ जाएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखेंगे, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। ओके, हीमोक्यू के बारे में कितने लोगों को पता है? इसके ऊपर ऑलरेडी मैं video बना चुका हूँ। हीमोक्यू एक एनालाइजर है हीमोग्लोबिन का, जिससे हम हीमोग्लोबिन का टेस्ट परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो उससे हीमोग्लोबिन का पता लगाया जाता है। तो मैंने डिटेल में video बनाया हुआ है प्रैक्टिकल, जैसे ये हीमोक्यू की मशीन मेरे पास आया था, मैंने डिटेल में प्रैक्टिकल video बना के दिया है। आप लोग नहीं पढ़ेंगे, नहीं देखेंगे वीडियोस तो थोड़ा सा दिक्कत रहेगा आपको। मैं बता चुका हूँ इसके बारे में, केवल कॉपर सल्फेट मेथड छूट गया था, उसको भी हम बता देंगे, ठीक है। चलिए हम एक्सप्लेन कर देते हैं साहलिस मेथड। इसमें आपको क्या-क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। N by ten H C L, hydrochloric acid बोलते हैं, distil water, haemoglobin pipette, Sahli's graduated haemoglobin tube, ठीक है, थिन ग्लास रॉड जिससे स्टीरर जिससे आप मिक्स करेंगे, और Sahli's comparator box with brown glass standard, ठीक है। पूरा प्रैक्टिकल video कंप्लीट इसका बना हुआ है, आप लोग जा कर के देखेंगे, आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। ओके, अगला है आपका cyanmet haemoglobin method, Drabkin's method. हाँ, इसका दूसरा नाम मैंने पूछा नहीं था, सवाल निकल गया था दिमाग से। साहलिस मेथड का दूसरा नाम भी अगर पूछा जाएगा तो वो आप याद रखेंगे। दूसरा नाम क्या है, कमेंट्स कीजिए। दूसरा नाम साहलिस का पता है? कमेंट्स कर दो जल्दी से, मैं कमेंट्स सब लोगों का देख रहा हूँ। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक, इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं वही बता रहा हूँ। वेरी गुड, एसिड हेमेटिन अब तो दिख ही रहा है तो आप लोगों को आंसर पता है, लेकिन पता है मुझे मालूम है आपको आंसर भी पता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। ज़रूरी नहीं है कि साहलिस मेथड से ही सवाल बने इस तरीके से, एसिड हेमेटिन मेथड करके भी पूछा जाएगा, तो सेकेंड नेम भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मैं आशा करता हूँ कि कंप्लीट सारे पॉइंट्स आपसे क्लियर कराऊँ ताकि आप कहीं भी कंफ्यूज ना हो, किसी भी आंसर सवाल का आंसर आप गलत ना करें। ड्रबकिन सॉल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। साइनमेथ हीमोग्लोबिन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन की ज़रूरत होती है जिसमें कि नॉन हीमोग्लोबिन वैल्यू रहता है, ठीक। उसके बाद स्पेक्ट्रोफोटोमीटर चाहिए आपको और फोटो इलेक्ट्रिक कॉलोरीमीटर, पिपेट्स चाहिए और सालिस पिपेट चाहिए, फाइव एम एल का और सालिस पिपेट चाहिए। तो ड्रबकिन सॉल्यूशन का कंपोजिशंस आप लोग याद कर लेंगे, ठीक है, सारे के सारे आप लोगों को पता होना चाहिए। अब हमारा आया था, इसमें हेडिंग नहीं दिया है, हाँ, आपको कॉपर सल्फेट मेथड, ठीक है, तो ये मैंने नहीं पढ़ाया है, शॉर्ट में आज आपको समझा देता हूँ, कभी मौका मिलेगा तो आपको मैं प्रैक्टिकल video बता दूंगा, ठीक है। तो ये मेथड जो है बेस्ड है आपके स्पेसिफिक ग्रेविटी के ऊपर, ठीक है। यूरिन में भी हमने स्पेसिफिक ग्रेविटी वाला टेस्ट किया है, सल्फर पाउडर वाला, याद है ना आप लोगों को? हाँ, तो उसके ऊपर बेस्ड है ये। जब ब्लड डोनर आता है ब्लड बैंक में, ठीक है, तो ये आपका जो टेस्ट होता है, ठीक है, ये हीमोग्लोबिन का टेस्ट इससे परफॉर्म करते हैं। कैसे परफॉर्म करते हैं मैं अभी बताऊंगा। तो ये देखा जाता है जैसे कि इसमें रिक्वायरमेंट होती है डोनर का कि 12.5 ग्राम पर डेसीलीटर हीमोग्लोबिन उससे ज़्यादा होना चाहिए, उसका हम ब्लड लेते हैं। समझ आ रहा है? तो इस मेथड से टेस्ट परफॉर्म करके जल्दी से पता चल जाता है और हम उसका ब्लड ले लेते हैं, जो भी डोनर हमारे पास आता है, तो इस मेथड से हम करते हैं, ठीक है। तो ये स्पेसिफिक ग्रेविटी के ऊपर बेस्ड है, एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। और स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना, 1.053, ये सवाल पूछेगा कभी तो आप ये याद रखें, correspond to an haemoglobin level of 12.5 gram per decilitre. अब जो ये कॉपर सल्फेट मेथड होता है, इसमें हम बीकर में कॉपर सल्फेट लेते हैं, ठीक है, उसका सॉल्यूशन बनाते हैं। पूरा फॉर्मूला मैं बताऊंगा कैसे बनाते हैं, कितना वाटर लेते हैं, कितना ग्राम कॉपर सल्फेट लेते हैं, सारा चीज़ मैं बताऊंगा, केवल अभी आप प्रोसीजर समझ लीजिए। तो कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है, ठीक है, उसमें 2 से 3 इंच ऊपर से आप हीमोग्लोबिन का एक ड्रॉप डालिए, ठीक है, हीमोग्लोबिन का 1 ड्रॉप आप गिराएंगे ऊपर से, 2 से 3 इंच ऊपर से। अगर ये नीचे श्रिंक हो गया, ठीक है, सीधे जाकर के नीचे श्रिंक हो गया या डूब गया, तो हम समझ जाते हैं कि इसका हीमोग्लोबिन 12.5 से ऊपर है। अगर ये श्रिंक नहीं हुआ, ऊपर तैर रहा है, तो हम उसका ब्लड नहीं लेते हैं। इतना साधारण भाषा में क्या आपको समझ में आया, आप लोग कमेंट्स करके बता दीजिए। क्या आपको जो मैं ये समझाया हूँ, क्या आपके समझ में आया? बहुत आसान तरीके से मैंने आपको समझा दिया है और डिटेल में हम कोशिश करेंगे लेक्चर लेने का, तो उसमें हम डिटेल में और बता देंगे, ठीक है। जितना मैंने समझाया, क्या आपको अभी तक समझ में आया ये सारी चीज़ें? वेरी गुड, आपके समझ में आ गए। जिन लोगों के समझ में नहीं आया है तो हम आप लोगों के लिए लेक्चर लेकर के आएंगे कॉपर सल्फेट के ऊपर, ठीक है। तो ये सवाल पूछेगा यहाँ से कभी भी, तो आप ये याद रखेंगे। इस तरीके से भी सवाल पूछा जा सकता है कि ब्लड बैंक में ब्लड डोनेट करने से पहले कौन से मेथड का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, इस तरीके से भी आएगा। ये क्वालिटेटिव मेथड है, आप ये याद रखेंगे, ठीक है, क्वांटिटेटिव नहीं है। 200 लोगों ने हमें पसंद किया है, thank you so much आप सभी लोगों का। अभी तक 200 लोगों ने लाइक किया है हमारे लाइव क्लास को, तो बहुत अच्छी बात है। हम आशा करेंगे और भी अच्छे तरीके से आपको समझाएं, जितने लोगों को पसंद नहीं आएगा लेक्चर उनको भी पसंद आए, हम कोशिश करेंगे। रेगुलर आप क्लास अटेंड करेंगे आपको समझ में आएगा, आप हमारे लेक्चर देखेंगे, क्लास अटेंड करेंगे, आपको सभी को समझ में ज़रूर आएगा, ठीक है। तो वो लाइक के बटन से हम अंदाज़ा लगाते हैं कि आप सभी लोगों को मज़ा आ रहा है, समझ में आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ें, ये सवाल बहुत कॉमन है, कई बार पूछा गया है, ठीक है। ये तो रट गया होगा अभी तक आप लोगों को कि immunoglobulin which can cross the placenta. तो हम एमसीक्यू सीरीज चला रहे हैं, तो कंटिन्यू जो इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज हैं उसी को लेकर के हम आते हैं। कुछ आसान सवाल भी पूछ लेते हैं ताकि आपको भी अच्छा लगे, मज़ा आए, ठीक है। वेरी गुड, आंसर सभी लोगों का आईजीजी आ रहा है। Second volume is the best book, thank you so much. तो हमारा जो सेकेंड वॉल्यूम है पार्ट टू, उसकी तारीफ़ कर रहे हैं कोई कि कितने लोगों ने एमसीक्यूज ऑर्डर किया है, क्या आप लोग बता पाएंगे? यहाँ पर जो लोग एमसीक्यूज हमसे ऑर्डर किए हैं पार्ट वन और पार्ट टू, तो अभी तो पार्ट वन और पार्ट टू जो ऑर्डर कर रहे हैं तो उनके लिए दोनों बाइंड साथ में ही करके भेज रहे हैं हम, ठीक है। मैंने किया है पूजा खरे, हाँ आपके पास गया है, मुझे मिल गया है, ठीक है, ऑलरेडी मंगवा चुके हैं। पार्ट वन आ गया है कई लोगों के पास, ठीक है। मुकेश के पास भी, आयुषी राठौर, उषा रावत। चलिए दूसरा पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें और भी अलग-अलग स्टेट से पूछे गए सवाल हैं, बहुत अच्छे सवाल हैं उसमें भी, है ना। तो आप मंगवा सकते हैं, ईमेल करेंगे तो ईमेल में सारा डिटेल आपको दे देंगे, ठीक है। और बहुत जल्द एग्ज़ाम का डेट आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, सभी स्टेट में वैकेंसी आने वाले हैं और भी, तो आप लोग बिल्कुल तैयारी लगन से कीजिए, ठीक है। तो इसको ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को आंसर इसका पता है, अच्छी बात है। आईजीजी सभी लोग कर रहे हैं। अब ये सवाल Microbiology से पूछा गया है, ठीक है, आप इसका आंसर कर दीजिए। इसके बाद हमारा रैपिड फायर सेशन चलेगा, बहुत मज़ा आएगा उसमें, आप लोग बिल्कुल बने रहेंगे, जाएंगे नहीं कोई भी, ठीक है। जो चले गए हैं उनको बता दो कि भैया रैपिड फायर क्वेश्चन आने वाला है। और चलिए इसका आंसर भी मेरे ख्याल से आप लोगों को पता होना चाहिए। गैस गैंग्रीन बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल पूछा जाता है, ठीक है भैया, गलत जवाब नहीं देना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आप लोग अच्छे से पढ़ कर के आइए, इसका जवाब गलत नहीं देंगे। कई सारे लोगों का गलत आंसर आ रहा है, सर मुझे भी लेना है, जिस किसी को भी लेना है, ऑनलाइन ऑर्डर करना है तो आप लोग ईमेल कीजिए, ठीक है। अमेज़ॉन पर तो kindle वर्जन है, वो पढ़ने के लिए केवल हार्ड कॉपी नहीं मिलेगा आपको, तो ईमेल आप करेंगे, ईमेल आपको दिखाई दे रहा होगा कमेंट्स में, ठीक है, मेल कर देंगे labtechnologistdinesh190@gmail.com। Description पर भी ईमेल आईडी मिल जाएगा आपको, ठीक है, वहाँ से आप मेल कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं।
क्लोस्ट्रीडियम टिटनी नहीं होगा इसका आंसर। आंसर गलत मत कीजिए, ठीक है, यही तो कन्फ्यूजन है, तो इसीलिए तो रैपिड फायर क्वेश्चन लाते हैं। ऑप्शन में परफ्रिंजेंस सही नहीं तो क्यों दे रहे हो आप भाई, जो ऑप्शन है वहीं से बताओ, ठीक है। ऑप्शन बिना ऑप्शन वाले सवाल पूछेंगे उसमें ज़रूर आप आंसर कर देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये आप याद रख लेना, ठीक है। ये पढ़ने के बाद आप लोग आंसर कर दीजिए, तो मेरे ख्याल से मेरा मेहनत सफल हो जाएगा, आपका कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। Gas gangrene caused by anaerobic gram positive spore forming bacilli bacillus of the genus Clostridium like. अब क्लोस्ट्रीडियम में से कौन-कौन से हैं ये दिए गए हैं, लेकिन मोस्ट कॉमन जो है आपका, जितने जो लोग आंसर किए हैं क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस, ठीक है, तो ऑप्शन में ये लेकिन नहीं है, आपके ऑप्शन में क्या है, क्लोस्ट्रीडियम सेप्टिकम है, ठीक है। तो ये आप याद रख लेना, इसके अलावा कोई भी ऑप्शन है वो गलत ऑप्शन है। अगर इनमें से कोई ऑप्शन आता है गैस गैंग्रीन में तो आप वो याद रखेंगे और आंसर आप कर पाएंगे। ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप लेना चाहें तो, ठीक है, मैं रुका हुआ हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप इसको याद कर लें, कभी भी सवाल पूछेगा इसमें से तो आप इसको बता सकते हैं, ठीक है। सब लोगों ने ले, आगे बढ़ूंगा, ठीक है। चलिए, तो आज के MCQs क्लास सभी लोगों को समझ में आ गया। अब आप लोग तैयार हैं रैपिड फायर क्वेश्चन के लिए, ठीक है। सेप्टिकम था उसका आंसर, ठीक है, ठीक। तो हम निकाल लेते हैं सवाल आप लोगों के लिए। आप सभी लोग क्या तैयार हैं? एक बार यस सर लिख दीजिए। और आज का क्लास आपके समझ में आया क्या, तो उसको भी आप बता दीजिए, नहीं आया है तो भी बता दीजिए, आ गया है तो भी बता दीजिए, ठीक है। और हम केवल क्लास के समय पढ़ाई की बात और बीच-बीच में थोड़ा सा मोटिवेट करते हैं आपको, कोशिश करते हैं ताकि आप लोग मोटिवेट होते रहिए। और ये समझिए कि गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो आप इतने शिद्दत से कीजिए, ठीक है, कि इसको पाना ही है और इसके सिवा कोई चारा नहीं है इस तरीके से, ठीक है। तो थोड़ा सा आग अपने अंदर लेकर के आओ, जोश के साथ पढ़ाई करो, ठीक है। जब ऐसा करोगे तो क्यों नहीं मिलेगा यार, सफलता ज़रूर मिलेगा, ठीक, ठीक है। तो शुरू करें फटाफट, आप लोग आंसर करते जाएंगे।
Acanthocyte is a, acanthocyte शब्द सुना है? अब थोड़ा सा मुश्किल सवाल हम पूछते जाएंगे ताकि एकेंथोसाइट किसको कहते हैं, कितने लोगों को पता है? वेरी गुड, दुर्गेश का आंसर आ गया। हम नाम भी लेंगे जिनका जिनका आते जाएगा। कुलदीप लोधी, रूपाली। एकेंथोसाइट के बारे में बताओ, एकेंथोसाइट क्या होता है? ये लिख करके मैंने दिया है। मधु का आंसर आ गया है, बहुत बढ़िया। मुकेश, रुचि, कमलेश, रितु, राजा, रीता, कमल सिंह बोल रहे हैं नहीं पता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप जिनका नाम ले रहे हैं आप पढ़ लीजिए, आंसर दे रहे हैं। एबनॉर्मल आरबीसी, ठीक है, बहुत बढ़िया। Shweta, Ahilya, continue class join करते हैं, बहुत अच्छा है, ठीक है। चलिए, तो एबनॉर्मल आरबीसी को एकेंथोसाइट कहते हैं, ठीक है। Acanthocyte is a abnormal RBC, very good. अगला सवाल है, the most recommended stain in hormonal cytology. Hormonal cytology के लिए रिकमेंडेड स्टेन कौन सा होता है? कितने लोगों को पता है? थोड़ा सा हम अब, हाँ वेरी गुड, दुर्गेश का आंसर आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गुड। निधि का भी आंसर आ गया, संजय। सवाल क्या था मेरा? हार्मोनल साइटोलॉजी लिए रिकमेंड करने वाला मोस्ट रिकमेंडेड स्टेन, ठीक है। बहुत सारे लोगों का आंसर आ रहा है, मैं आंसर लिख देता हूँ जिन लोगों को नहीं पता है, ठीक है। सॉस स्टेन, तो आप ये याद रखना जिन लोगों को नहीं पता है, ठीक है। The appearance of blood in sputum, उस कंडीशन को क्या बोलते हैं? कितने लोगों को पता है? जल्दी से आप आंसर कर दीजिए। The appearance of blood in sputum, sputum में अगर ब्लड अपीयर हो रहा है तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं? रैपिड फायर क्वेश्चन चल रहा है, बिल्कुल जल्दी जल्दी आप लोग आंसर कीजिए, ठीक है। स्पुटम में अगर ब्लड अपीयर हो रहा है तो उसको क्या कहते हैं? नहीं पता है।
जिन लोगों को नहीं पता है लिख लें, याद कर लें, ठीक है। वेरी गुड, संजय का आंसर आ गया है, गुड। जिन लोगों को नहीं पता है कोई दिक्कत नहीं है, हम आंसर भी बताते जा रहे हैं ताकि आपको याद होता जाए। Pregnancy test is based on detection of, pregnancy test जो है किसको डिटेक्ट कर करके पता लगाते हैं, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी बताओ यार, मज़ा नहीं आ रहा है आज, आप लोगों का आंसर नहीं आ रहा है, ठीक है। पहले तो बढ़िया आंसर आता था, मज़ा भी आता था, आज आंसर नहीं आ रहा है। हो सकता है मैं थोड़ा सा कठिन सवाल पूछ रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। Pregnancy test is based on detection of, pregnancy test जो है किस चीज़ को डिटेक्ट कर करके पता लगाते हैं यूरिन में? नहीं पता? पता तो होगा, जल्दी से आंसर कीजिए। ढाई सौ लोग हमें लाइव देख रहे हैं, गुड, वेरी गुड। HCG, ठीक है, फुल फॉर्म पता है ना एचसीजी का? फुल फॉर्म पता है सभी लोगों को? फुल फॉर्म पता है तो वो भी लिख दें। सुरेंद्र राजा, अभी सब लोगों का आंसर आ रहा है, वेरी गुड। हाँ जी सर, सबको पता है, अच्छी बात। अब इंटरेस्टिंग सवाल एक और है, ठीक है, और भी बहुत सारे सवाल हैं, अभी एक ख़त्म नहीं हो रहा है। The ideal pH of Leishman stain for malaria parasite demonstration, malaria parasite को डेमोन्स्ट्रेशन करते समय, ठीक है, लीशमान स्टेन का आइडियल पीएच कितना होता है या कितना होना चाहिए? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, गुड। शिवम का आंसर आ गया, मिस्टर एलेक्स राजा, बहुत बढ़िया। आंसर है सेवन पॉइंट टू, ठीक है, एवरेज अलग-अलग किताब में आप देख सकते हैं सेवन पॉइंट टू है। चलिए, special stain for fat, rapid fire question है यार, जल्दी जल्दी आंसर करो, मज़ा नहीं आ रहा है आज, है ना, आप लोगों का आंसर जल्दी जल्दी नहीं आ रहा है। रैपिड फायर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है, सेशन है, बिल्कुल मज़ा आना चाहिए, बिल्कुल आंसर करेक्ट पता होना चाहिए। अब ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है, ऑप्शन वाले ख़त्म, ऑप्शन वाला तो हम समझाते हैं, इसमें ऑप्शन थोड़ी देंगे हम आपको, ठीक है। जो जो याद है, याद है आपको फैट के लिए, आप बिल्कुल आंसर कर दीजिए।
गुड, वेरी गुड, बहुत सारे लोगों को पता है ना। फैट के लिए स्पेशल स्टेन, आंसर आ रहा है Sudan, good, Sudan black B. Answer भी हम बताते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये फैट के लिए है special stain. The diluting fluid used for platelet count, diluting fluid का नाम बताना है प्लेटलेट्स काउंट के लिए। डाइल्यूटिंग फ्लूइड प्लेटलेट्स काउंट के लिए कौन सा इस्तेमाल किया जाता है? Very good Sanjay, Shivam, Ragini, Surendra Yadav, MD Adil, Gopal Jaiswal, Ritu, Komal, very good, बहुत बढ़िया। अतुल, सुरेंद्र, चीटिंग तो नहीं कर रहा ना, ईमानदारी से आंसर कर रहे हो सभी लोग, ठीक है। ऐसा नहीं हो जिसके पास हमारे MCQs के नोट्स हों उसी में से देख देख करके आप आंसर कर रहे हैं, चीटिंग बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। ईमानदारी से आपको खुद को नहीं झूठ बोलना है, ठीक है। अगर खुद को धोखा दोगे तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, इसीलिए अभी कोई किताब हाथ में मत रखो। इस सेशन में आप याद रखना, कोई भी किताब आपके हाथ में नहीं होना चाहिए, केवल आपको हमारी आवाज़ सुनना है, आवाज़ सुन करके कमेंट्स करना है बस, ठीक है। इसके अलावा आपकी नज़रें इधर उधर बिल्कुल भी नहीं जानी चाहिए। अगर आप ईमानदारी से इस सेशन का हिस्सा होना चाहते हैं और इसका फ़ायदा लेना चाहते हैं तो इतना आप करोगे तो आपको मज़ा आएगा, आपका प्रिपरेशन अच्छा होगा, ठीक है, आपका माइंड का ग्रोथ अच्छा होगा, आपके दिमाग का एक्सरसाइज जितना ज़्यादा होगा, फटाफट स्विच करेगा आपका माइंड, है ना। चीज़ों को ये कितनी याद है, कितना याद है, किस कोने में वो यादगार चीज़ें पड़ी हुई हैं, तो वो फटाफट आपका दिमाग उसको, तो बहुत सोच समझ करके मैं ये सेशन लेकर के आया हूँ, ठीक है। ऐसे ही हम मज़े नहीं ले रहे हैं यहाँ पर, सोच समझ करके आप लोगों के लिए सेशन लाए हैं ताकि आपका फ़ायदा हो, हम आपका ही फ़ायदा चाह रहे हैं। क्लियर? वेरी गुड, सभी लोगों का आंसर आ गया है, ठीक है। रीस एकर फ्लूइड, तो मैं आशा करता हूँ अभी केवल यही सवाल पूछ रहा हूँ प्लेटलेट्स का, आरबीसी का भी पूछ सकता था, डब्ल्यूबीसी का भी, दोनों आप लोगों को याद है, मेरे को विश्वास है, इसलिए मैं नहीं पूछ रहा हूँ वो सवाल, ठीक है। चलिए, हाँ देखकर देखेंगे तो लेट हो जाएंगे, है ना, रागनी जी कह रही हैं।
चलिए अच्छी बात है, बिल्कुल भी चीटिंग नहीं करना है, ठीक है। आंसर जो आपको बन रहा है अच्छी बात है, नहीं बन रहा है तो आपको पता चल रहा है ना कि मुझे वो सवाल नहीं बन रहा है, तो इससे आपका ही फ़ायदा है। आप पढ़ेंगे the inclusion body present in G six P D deficiency. G six P D deficiency में आपको इंक्लूजन बॉडी कौन सा दिखाई देता है? बहुत इंपॉर्टेंट ये टेस्ट है जी सिक्स पी डी, ठीक है। इंक्लूजन बॉडी का नाम बताइए जो आपको जी सिक्स पी डी में दिखाई देता है। बहुत सही जवाब शिवम, दुर्गेश, भीष्म, कुलदीप, पूजा खरे, तनु, Medical lab technologist Sanjay, बहुत बढ़िया, अर्जुन, जागृति। आप लोग कंटिन्यू क्लास ज्वाइन करना है ना, तो आप सब लोग मुझे याद हो जाओगे बिल्कुल फटाफट। मैं आप लोगों का आदिल नाम याद हो जाएगा। सुरेंद्र, शीला कुमारी, राजा, अमित, शेख, इंजमाबुल शेख, सचिन, वेरी गुड, सभी लोगों का आ गया है आंसर हिंज बॉडी, ठीक है। चलिए अगला सवाल जल्दी से हम ले लेते हैं, आपसे सवाल पूछ लेते हैं। The normal value of mean corpuscular volume, short में क्या बोलते हैं इसको? अब आएगा मजा। एम सी वी की नॉर्मल वैल्यू आपको बताना है विथ यूनिट, ठीक है। यूनिट नहीं बोलना है इसमें, यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है। रेड सेल इंडाइसिस आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है, यूनिट जरूर बताना है इसमें। हाँ, अलग-अलग बुक में थोड़ा बहुत फ़र्क आ सकता है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, यूनिट हम बता देते हैं, आप लोगों ने लिख रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गुड। तो सभी लोगों को हम समय देते हैं, है ना, ताकि जल्दी से आप लोग आंसर कर दें। गुड। फेमटो, फेमटोलीटर आपका यूनिट होता है, ठीक है। हमारी बुक के अनुसार 80 से पंचानबे दिया है, ठीक है। अलग-अलग किताबों में आप थोड़ा बहुत वेरिएशन देख सकते हैं, ठीक है, दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन ज़्यादा जिन, जिन लोगों का आंसर गलत आ रहा है वो लोग थोड़ा ध्यान देंगे। अगला सवाल यही पूछा था, हम लोगों ने पढ़ ही लिया है, the reagent used in cyanmet haemoglobin method. देख लो, पूछ लिया ना सवाल, तो आप लोगों को पता है, ठीक है, अच्छी बात है। Normal value of prothrombin time, PT, PT prothrombin time का नॉर्मल वैल्यू विथ यूनिट बताना है।
जल्दी से बता दीजिए। वेरी गुड निशांत, तनु, मुकेश, ऊषा, बहुत बढ़िया। रागनी, मुकेश, अभिषेक, तोल सिंह। अच्छा तोल सिंह आप वही हैं, अभी एमसीक्यूज आपको पहुंचाया हमने, ठीक है। तो ऐसे हमें याद रहता है नाम, ठीक। वेरी गुड। सेकंड में है ग्यारह से सोलह, ठीक है। इसमें भी थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है आपको बुक्स के अकॉर्डिंग, दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़्यादा अंतर नहीं होगा, थोड़ा बहुत वेरिएशन देखने को मिल सकता है, ठीक है। The ratio of trisodium citrate to blood in coagulation study. सवाल मैं पूछता ही, लेकिन इसने सवाल में ही सारी चीज़ें भर दिया, मेरे को सवाल पूछने का वही नहीं बचा इसमें, है ना। ट्राइसोडियम साइट्रेट का जो वाइल होता है, ठीक है, कोगुलेशन स्टडी जिससे करते हैं, बहुत बढ़िया आंसर मिल चुका है। उसका रेशो बताना है, रेशो कितना है? One is to nine. Good. चलिए अगला सवाल पूछें। Di acetyl monoxime thiosemicarbazide is method used for estimation of. मैं नाम लिख देता हूँ, आप लोगों को पता है इसका आंसर, थायोसेमिकार्बाजाइड, ठीक है। ये मेथड जो है किसको एस्टिमेशन करने के लिए किया जाता है। वेरी गुड। जल्दी जल्दी में स्पेलिंग गलत हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इग्नोर कर रही, इग्नोर करेंगे हम उनको, लेकिन बस हमारा टारगेट ये है आपको आंसर पता होना चाहिए। गुड। यूरिया सबका आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया, सबका आंसर आ रहा है यूरिया, है ना। Example for an anti tuberculous drugs. Anti tuberculous drugs नाम सुना है? देखिए सवाल कहाँ से पूछा, ड्रग्स के ऊपर पूछ लिया है ना। अब टीबी पढ़ा है तो उनको लग रहा होगा कि भाई ड्रग्स का नाम भी पता होगा, इसलिए ये सवाल पूछ लिया। और जो लोग सरकारी नौकरी कर रहे हैं, नहीं भी कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वो टीबी वाला काम जो है टीबी का, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय प्रोग्राम है जैसे कि मैंने बताया है, ठीक है, तो उसमें टीबी का डिपार्टमेंट भी होता है।
बहुत बढ़िया, ठीक है, आंसर आप सभी लोगों को पता है। ऑप्शन दिया था उसमें से था आइसोनियाजिड। तो टीबी का जो ट्रीटमेंट चलता है डॉट्स है ना, उसमें मेडिसिन के कंपोजिशंस होते हैं, वो भी आप पढ़ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ आ रहा है? ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स हैं जो एक दूसरे को जानते भी हैं, वो लोग चैट पे बात कर रहे हैं, है ना। हाय हेलो बाद में भी कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, अभी केवल आंसर फटाफट कर दीजिए, ठीक है। पर्सनल नंबर तो होगा ही, जानते होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आज के लिए लास्ट सवाल था, एक घंटा हमारा हो चुका है और इसके बाद फिर हम लाइव आएंगे और हमारा क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर लेक्चर आ रहा है। इसके बाद मेरे ख्याल से वेस्ट गार्ड रूल के ऊपर आएगा, ठीक है, H R J D, good. तो वो आप ज़रूर देखना सीरीज को, ठीक है। क्वालिटी कंट्रोल शुरू से आप समझने की कोशिश करेंगे, प्रैक्टिकल बेस पे बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ आपके वाइवा में पूछा जाता है, इंटरव्यू देने जब आप जाएंगे किसी लेबोरेटरीज में तो वहाँ पर भी पूछेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ आ रहा है आपको? तो उसको आप ध्यान रखना। और बहुत अच्छे से मैं समझा रहा हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप, ताकि आपको समझ में आए। बहुत इंपॉर्टेंट भी है वो, समझ आ रहा है? तो उसको आप ज़रूर देखना उन लेक्चर को। और आने वाले समय में और भी बेहतरीन जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो क्लियर करेंगे। MCQs तो कंटिन्यू हमारा चलता रहेगा, आप लोगों का प्यार है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के दबा के रखना, नोटिफिकेशन आपको मिलता जाएगा। और क्लास का टाइमिंग यही रहेगा आठ बजे के बाद, ठीक है, शाम का समय, ताकि सब आराम करके खाना खा करके बैठ करके आराम से, कोई सोएगा नहीं, नींद नहीं लेगा, ठीक है, और पढ़ेंगे। बाकी क्लास तो आप यूट्यूब में देखते होंगे, कई सारे लोगों का अभी तो वैकेंसी आ रहे हैं, बाकी लोगों का एसएससी का, दुनिया दंद फंद का, तो वो लोग तो बारह बारह बजे रात तक पूरा क्लास लेते हैं और बच्चे जाग करके पढ़ते भी हैं, समझ रहे हो? तो कभी ऐसा भी होगा कि हम क्लास लेंगे रात में, है ना, दस बजे के बाद ग्यारह बारह बजे तक हो सकता है, कई दिन दो घंटे की क्लास भी हो सकता है। तो आप लोगों के लिए करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आपका सपोर्ट रहेगा तो आपके लिए हम खड़े हैं, खड़े होकर के पढ़ाएंगे दो घंटा, कोई दिक्कत नहीं है, समझ आ रहा है। बस आप लोग इसी तरीके से पढ़ाई में इंटरेस्ट ज़रूर रखें, तो इंटरेस्ट रखेंगे तो आपको मज़ा आएगा। देखिए MCQs notes की बात ऐसा है, जिस प्राइस रेंज में हम दे रहे हैं, आप जब ईमेल करेंगे आपको प्राइस बताएंगे। अगर मैं इसका पीडीएफ दे दूंगा तो आप बाहर प्रिंट करवाने जाएंगे ना इसका, ठीक है, तो तीन हज़ार MCQs हैं, आपको बहुत ज़्यादा चार्ज लग जाएगा। तीन हज़ार MCQs, एक में एक सौ पैंसठ पेज हैं, आप खुद प्रिंट का कैलकुलेशन करके बताना मुझे, ठीक है। एक में एट वन एट्टी फाइव है, ये टोटल कर दीजिए कितना होता है, और तीन हज़ार प्लस एम सी क्यूज़ हैं इसमें, ठीक है। अलग अलग स्टेट से पूछे गए एम सी क्यूज़ हैं, वो हम आपको बाइंड करा करके पूरा चीज़ आपके घर तक पहुंचा रहे हैं। विद पार्सल का चार्ज कुछ भी नहीं है, सारा चीज़ उसी प्राइस रेंज में इंक्लूडेड है। आप ईमेल करेंगे आपको समझ में आ जाएगा। और ये बाहर भी आप रेट पूछ करके आप हमें बताना कि एक सौ पैंसठ और एक सौ पचासी पेज का है, किसी दुकानदार से जाकर पूछना, प्रिंट वाले से, ठीक है। भाई साहब ये पीडीएफ हम मंगवा रहे हैं, इसको प्रिंट करेंगे तो कितना रुपये आप लोगे, ये पूछ करके आ जाना। फिर ईमेल पे जो आपको प्राइस बताएंगे वो आप उसमें मैच करके देखना, समझ आ रहा है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका चार्ज कितना रखा गया है, ठीक है। तो आप उसकी चिंता ना करें, हम हर उस बच्चे का ध्यान रख रहे हैं जिनका फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा नहीं है, इसलिए फ्री क्लासेस आप लोगों के लिए है। यूट्यूब पर हम पढ़ा रहे हैं, समझ आ रहा है। अभी तक हम कोई भी फीस वाला ये सिस्टम चालू नहीं किए हैं, क्योंकि हमें पता है फिर उसमें आ, बच्चे स्टूडेंट क्या होते हैं ना, डिवाइड हो जाते हैं। कुछ स्टूडेंट यूट्यूब में जो ऑनलाइन फ्री पढ़ रहे हैं, या कुछ स्टूडेंट जो है आ, किसी एप्लीकेशन के थ्रू जो फीस पे करके पढ़ रहे हैं, तो उसमें टीचर का भी जो है माइंड डाइवर्ट हो जाता है, स्टूडेंट का भी दो भाग में बढ़ जाते हैं, समझ आ रहा है, तो मज़ा नहीं आता उसमें। तो हम इक्वल सबको लेकर के चल रहे हैं, इक्वल वे में सबको एक जैसा पढ़ा रहे हैं। अब सिलेक्शन होना ना होना आपके मेहनत पर डिपेंड करता है। हम आप सबके लिए बराबर मेहनत कर रहे हैं, किसी अलग स्टूडेंट के लिए हम अलग से कोई स्पेशल क्लास यहाँ बुला करके नहीं पढ़ा रहे हैं, ना किसी ऑफलाइन में किसी को पढ़ा रहे हैं। सारा चीज़ यूट्यूब पर ऑनलाइन है, आप सभी के लिए बराबर पढ़ा रहे हैं, समझ आ रहा है। आप सभी लोग चाहे पैसे वाले हों या जिसके पास पैसा नहीं है, सब मेरे लिए बराबर हैं। मैं चाहता हूं कि आप जो गवर्नमेंट जॉब है उसमें आप क्वालिफाई हों, आपका सिलेक्शन हो, हमारा टारगेट उद्देश्य वही है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आज का क्लास आपको समझ में आया होगा, मज़ा आया होगा। आप लोग फीडबैक दे दीजिए, ठीक है। तो फीडबैक फटाफट दे दीजिए, उसके बाद शुभ रात्रि बोलते हैं और चलते हैं। आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत मायने रखता है और video को लाइक करना मायने रखता है। इससे समझ में आता है कि आप लोगों को वीडियोस क्लासेस हमारे समझ में आ रहे हैं, तो लाइक करना भी ना भूलें और सब्सक्राइब करके रखना ज़रूरी है, वो आपका ही फ़ायदा है, नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, ठीक है। तो thank you so much आपके प्यारे प्यारे फीडबैक के लिए, कमेंट्स के लिए। आपको क्लास समझ में आ गया, यस सर, क्लास कैसा रहा वो भी आप बताएं। रैपिड फायर सेशन कंटिन्यू रखें ना रखें वो भी आप बता देना, ठीक है। अगर आपको मज़ा नहीं आए, बोर हो जाएं कभी, तो आप बता देना, बंद कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। लेकिन हम हमेशा आपके बेनिफिट के लिए ही सोचेंगे, आपका फ़ायदा हो, ठीक है। गुड नाइट आप सभी लोगों को, और फीडबैक आप ज़रूर दे करके जाएं, कंटिन्यू रखिए बोल रहे हैं, ठीक है, कंटिन्यू रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आने वाले समय में और थोड़ा सा समय के लिए आप तैयार रहना, हो सकता है समय और ज़्यादा हम लें, ठीक है, आप लोगों को पढ़ाएं क्योंकि समय कम है, हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी सारा चीज़ क्लियर हो, कवर हो जाए, ताकि आपका फ़ायदा हो सबका। थैंक यू सो मच, शुभ रात्रि, अपना ख्याल रखेंगे। नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखना, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। क्लास शाम के समय आठ बजे के बाद कभी भी, ठीक है, किसी भी दिन, वो कोई प्री शेड्यूल नहीं रहेगा, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। कंटिन्यू रखेंगे क्लास, चिंता ना करें आप लोग, ठीक है। Thank you so much.